जो भी candidate R R C group D में पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से फॉर्म अप्लाई किए थे, जब से उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस की फाइनली डेट अनाउंस हो चुकी है, उनके मन में सवाल आ रहा है आखिर में हमारे जोन की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए क्या एक्सपेक्टेड cut off जाएगी। तो गाइस मैं आज आपको इस वीडियो में आपके जोन की कट ऑफ को बिल्कुल फुल डिटेल में एनालिसिस करने वाला हूँ। बहुत ही ज़्यादा जाएगी, लगभग सभी जोनों की एक्सपेक्टेड cut off यही रहने वाले हैं और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल कब से स्टार्ट हो रहा है, इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बिल्कुल डिटेल में डिस्कस किया जाएगा। इसलिए फ्रेंड्स आप बिना स्किप के वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और जब चैनल पर पहली बार विजिट करें सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आपको रेलवे एग्जाम से जुड़ी हुई पल पल की अपडेट मिलती रहे। साथ में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, वहां से जाकर आप ज्वाइन हो जाएं, जिससे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिलती रहे। साथ में गाइस आप कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर कार्ड और अपने जोन का नाम कमेंट करें, जिससे आगे के जोनों की जब मैं कट ऑफ का एनालिसिस करूं तो हमें वहां पर से काफ़ी ज़्यादा फायदा हो, मैं आपको एग्जैक्ट डाटा बता पाऊँ। तो आप देख पाएंगे यहाँ पर ईस्ट सेंट्रल रेलवे हाजीपुर है। तो आज जो मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ आरआरबी पटना के अंतर्गत आने वाले हाजीपुर जोन की, यदि हम यहाँ पर यदि एक बार वैकेंसी की बात करेंगे तो वी आई कैटेगरी में मात्र पैंतीस वैकेंसी है, एल डी कैटेगरी में वहीं पर देखेंगे सैंतालीस वैकेंसी है, एच आई में छियालीस और एम डी कैटेगरी में अड़तीस वैकेंसी थी। यहाँ पर दूसरे आरआरबी की जोन की अपेक्षा बहुत ही कम यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिल रही है। साथ में गाइस यदि हम डिस्कस करें कि दो हज़ार बाईस में अभी जो आपका पीईटी के लिए जो कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए थे उनकी क्या कट ऑफ गई थी, तो यहाँ पर देखेंगे आपको दिख रहा है आरआरबी पटना, जो आरआरबी पटना के अंतर्गत ही आरआरबी हाजीपुर जोन आता है। तो यहाँ पर जनरल की छाछठ नंबर, ओबीसी की साठ नंबर, ईडब्ल्यूएस की पचास नंबर, एससी की बावन नंबर और एसटी की जो कट ऑफ है वो अड़तालीस नंबर आई थी। जितने कैंडिडेटों के ये नंबर्स आए थे उन्हें डॉक्यूमेंट पीईटी के लिए फाइनली आरआरबी पटना की ओर से बुला लिया गया था। गाइस आप पूरा वीडियो देखिएगा, बीच में स्किप मत करें, जिससे आपको सभी चीज़ें आपको समझ में आ जाए। साथ में कमेंट बॉक्स में आप भी बताइएगा क्या आपके जोन की कट ऑफ के लिए फुल डिटेल में एनालिसिस करूं या फिर ना करूं। गाइस इतने डाटा को एनालिसिस करने के बाद नेक्स्ट डाटा है कि जो दो हज़ार अठारह में हाजीपुर जोन की आपकी क्या कट ऑफ गई थी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में। यदि हम देखेंगे तो यहाँ पर पाँच परसेंट एक्स्ट्रा कैंडिडेटों को जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए बुलाया गया था, या फिर आप बोल सकते हैं मेडिकल के लिए आगे के लिए। यहाँ पर यदि हम देखेंगे पीडब्ल्यूडी में वीआई में साठ वैकेंसी थी, जिसमें तिरसठ कैंडिडेट को बुलाया गया था और इनकी जो कट ऑफ है वो बहुत ही ज़्यादा चौंसठ नंबर गई थी। एच आई कैटेगरी में बासठ वैकेंसी थी, यहाँ पर पैंसठ कैंडिडेट को बुलाया गया था, तियालीस नंबर यहाँ पर कट ऑफ गई थी। साथ में यदि एल डी कैटेगरी में साठ वैकेंसी थी, तिरसठ कैंडिडेट को बुलाया गया था, उनहत्तर नंबर यहाँ की कट ऑफ गई थी। और एम डी कैटेगरी में पाँच कैंडिडेटों को बुलाया गया था और उनका पासिंग मार्क पर सिलेक्शन हो गया था। गाइस दो हज़ार अठारह में वैकेंसी आई थी, सभी जोनों में बहुत ही कम वैकेंसी थी, दो वैकेंसी, चार वैकेंसी इस तरीके से थी। यहाँ पर जो आर आर बी पटना था वहाँ पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी थी, इसीलिए सबसे ज़्यादा फॉर्म यहाँ पर अप्लाई किए गए थे। नंबर ऑफ कैंडिडेट ज़्यादा होने के कारण यहाँ पर दो हज़ार अठारह की जो कट ऑफ है हाई चली गई थी। लेकिन जब दो हज़ार बाईस में यही देखा गया था सभी जोनों में भरपूर भरमार वैकेंसी को फॉर्म अप्लाई किया, इसलिए आपकी जो एवरेज ही कट ऑफ जाएगी, यहाँ की कट ऑफ इतना ज़्यादा नहीं जाएगी। तो मैंने कम्युनिटी पोस्ट पर आपने किया था कि यहाँ पर जो भी कैंडिडेट आर आर बी पटना zone से हैं पर देखेंगे तीस से चालीस नंबर लगभग अड़तीस परसेंट कैंडिडेटों के आ रहे हैं, चालीस से पचास नंबर बाईस परसेंट कैंडिडेट के, पचास से साठ नंबर इक्कीस परसेंट कैंडिडेट के, वहीं पर साठ से सत्तर नंबर तेरह परसेंट और सत्तर से अधिक जो है छः परसेंट कैंडिडेट के आ रहे हैं। साथ में तेईस कैंडिडेटों ने अपना स्कोर कार्ड भी कमेंट के माध्यम से शेयर किया। लगभग यहाँ पर देखेंगे तो एक हज़ार से ज़्यादा वोट यहाँ पर मिले। इन सभी डाटा को एनालिसिस करने के बाद यदि मैं फाइनल डिसीजन पर जाऊँ, ये मैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ बता रहा हूँ, आप भी अपने अकॉर्डिंग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि क्या कट ऑफ जाएगी। जो मैं बता रहा हूँ एक से दो नंबर आपकी जो कट ऑफ है ऊपर रह सकती है या फिर नीचे रह सकती है। हमें अनुमान है कि इससे ज़्यादा आपको डिफरेंस देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले यदि हम बात करते हैं we I category में जनरल की, U U R E W S और ओ बी सी की, यदि आपके अंठावन से बासठ नंबर आ रहे हैं तो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए तैयार रहें। यदि आपके इससे कम भी आ रहे हैं तब भी आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशंस के लिए तैयार रहें, क्योंकि आपकी डेट अलाउंस हो चुकी है और इससे कम में भी आपका सिलेक्शन हो सकता है और आप बिल्कुल डिमोटिवेट ना हो, आपका सिलेक्शन बिल्कुल हो जाएगा। उनचास से तिरपन नंबर में आप पूरी तरीके से सेफ है। एल डी कैटेगरी में पचपन से अंठावन नंबर यदि आपके U R E W S से आ रहे हैं तो आप पूरी तरीके से सेफ हैं। वहीं पर यदि हम एस टी एस सी की बात करेंगे पैंतालीस से अड़तालीस नंबर में आप एल डी कैटेगरी में सेफ हैं। एच आई कैटेगरी की बात करेंगे चौवालीस से अड़तालीस नंबर आप U R E W S के हैं तो आप पूरी तरीके से सेफ हैं। पैंतीस से चालीस नंबर यदि आपके एस टी एस सी में है तो यहाँ पर सेफ है। एम डी कैटेगरी में आपका जो है चाहे एस टी एस सी हो चाहे you are हो, आप पासिंग मार्क पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो गाइस जो नॉन क्रिमिनल ओ बी सी के कैंडिडेट हैं वो एस टी एस सी में अपने आप को इंक्लूड कर लें, क्योंकि उनका पासिंग मार्क तीस नंबर है तो उनको भी कम ही कट ऑफ जाएगी। और जो नॉर्मल ही ओ बी सी के कैंडिडेट है उनकी कट ऑफ जो है वो ई डब्ल्यू एस और जनरल की जो है उसके मिड में जा सकती थे। गाइस तो यहाँ पर रही सबसे बड़ी बात कि अब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और साथ में मेडिकल कब से होने वाला है। तो गाइस सबसे बड़ी अपडेट कल की डेट में ऑफिशियली आ चुकी है, मैं वीडियोस भी बना दिया हूँ, आपको देखना है तो जाकर देख लेंगे। आपकी जो है पंद्रह फरवरी से आपका मेडिकल एग्जाम और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो रहा है, इसलिए आपके यदि इससे चार नंबर छः नंबर कम भी आ रहे हैं तब भी आप डॉक्यूमेंट बिल्कुल रेडी रखें, आपको बिल्कुल बुलाया जाएगा। फाइनली रिजल्ट कब तक आएगा, जैसे ही आएगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। तो फाइनली गाइस मैं आपको मिलता हूं नेक्स्ट अपडेट के साथ STUDY WITH MATH पर।